किसी ने सच ही कहा है दोस्तों, स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है लेकिन सफलता में पूरी दुनिया साथ होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों Geography GK है, तो वीडियो को जरा सा भी पोज मत कीजिएगा। इस वीडियो में मैं 25 से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करूंगा और इस वीडियो में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण सिलेक्टेड क्वेश्चन मैंने लिया है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। यही क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम हॉल में देखने को मिलेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जियोग्राफी का पहला क्वेश्चन है, पर्वतमालाओं के बीच बने पठार को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? अंतर पर्वतीय पठार। पर्वतमालाओं के बीच बने पठार को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अंतर पर्वतीय पठार। अगला क्वेश्चन, पर्वत तल और मैदान के बीच उच्च समतल भाग को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? पर्वत पर्वतीय भाग, पठार। अगला क्वेश्चन देखिए, जब पृथ्वी के भीतर जमा कैलोरी भूपृष्ठ के अपरदन के कारण सतह पर उभर आता है क्या कहलाता है? राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? महाद्वीपीय पठार कहलाता है। जब पृथ्वी के भीतर जमा कैलोरीन भूपृष्ठ के अपरदन के कारण सतह पर उभर आता है तो क्या कहलाता है? महाद्वीपीय पठार कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, समुद्र के तटीय भाग में स्थित पठार को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? तटीय पठार कहते हैं। समुद्र के तटीय भाग में स्थित पठार को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? तटीय पठार। अगला क्वेश्चन देखिए, चलन क्रिया के फलस्वरूप निर्मित पठार को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? गुंबदाकार पठार। चलन प्रक्रिया के फलस्वरूप निर्मित पठार को क्या कहते हैं? गुंबदाकार पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थल मंडल के कितने प्रतिशत भाग पर पठार पाए जाते हैं? तो राइट आंसर इसमें हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? 33%। अगला क्वेश्चन, विश्व की कितने प्रतिशत जनसंख्या पठारी पर निवास करनी है? राइट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों 9% निवास करनी है। अगला क्वेश्चन, पोटवार पठार किस देश में स्थित है? राइट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों पाकिस्तान में। पोटवार पठार किस देश में स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? पाकिस्तान में। अगला देखिए, लियस पठार कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों चीन में है। लियस पठार कहाँ है? चीन में। अगला क्वेश्चन, किस पठार से टीन धातु का सर्वाधिक उत्खनन किया जाना है? राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? बोलीविया के पठार से। किस पठार से टीन धातु का सर्वाधिक उत्खनन किया जाना है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों?
बोलिविया के पठार से। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रीनलैंड का पठार कहाँ वहाँ स्थित है? राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों अंध महासागर के उत्तरी भाग में। ग्रीनलैंड का पठार कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अंड अंध महासागर के उत्तरी भाग में। अगला क्वेश्चन देखिए, कोलंबिया का पठार कहाँ स्थित है? वाशिंगटन और इडाल्डो राज्यों के मध्य में। कोलंबिया का पठार कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? वाशिंगटन और इडाको राज्य के मध्य में। अगला देखिए, मैक्सिको का पठार कहाँ स्थित है? राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों पश्चिम सियारामडे और पूर्वी सियारामदे पर्वत श्रेणी के मध्य। मैक्सिको का पठार कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? पश्चिम सियारामडे और पूर्वी सियारामडे पर्वत श्रेणियों के मध्य। अगला देखिए, तिब्बत का पठार कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर आ जाता है दोस्तों हिमालय के उत्तर और क्यूंडलुन पर्वत के दक्षिण में। तिब्बत का पठार कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हिमालय के उत्तर और क्विनलुन पर्वत के दक्षिण में। अगला देखिए, पामीन का पठार कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर आ जाता है दोस्तों कागिस्तान में। पामीर का पठार कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इसमें हमारा क्या आ जाएगा? कागिस्तान में। नेक्स्ट देखिए, मंगोलिया का पठार कहाँ स्थित है? राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों चीन के उत्तरी भाग में मंगोलिया गणराज्य में। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्राजील का पठार कहाँ स्थित है? राइट आंसर इसमें हमारा क्या आ जाता है दोस्तों? दक्षिण अमेरिका के मध्य पूर्वी भाग में। ब्राजील का पठार कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? दक्षिण अमेरिका के मध्य पूर्वी भाग में। अगला देखिए, ब्राजील के पठार की आकृति किस प्रकार की है? राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? त्रिभुजाकार। ब्राजील के पठार की आकृति किस प्रकार की है? तो आंसर में आप लोग किसे याद रखोगे? त्रिभुजाकार। अगला क्वेश्चन, बोलिविया का पठार कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर आ जाता है दोस्तों बोलिविया के एडीज पर पर्वतमाला क्षेत्र में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, अकाल्स्का का पठार निर्माण किस प्रकार का हुआ है? ऑप्शन देख लीजिए दोस्तों, यूक्रेन और इसके सहायक नदियों द्वारा। अकालसा का पठार का निर्माण किस प्रकार हुआ है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? यूकन और इसकी सहायक नदियों द्वारा। अगला देखिए, ग्रेट बेसिन का पठार कहाँ स्थित है? राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों कोलंबिया पठार के दक्षिण में। ग्रेट बेसिन का पठार कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कोलंबिया पठार के दक्षिण में। अगला देखिए, कोलोरेडो का पठार कहाँ स्थित है? ग्रेट बेसिन के दक्षिण में। कोलोरेडो का पठार कहाँ स्थित है दोस्तों? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ग्रेट बेसिन के दक्षिण में। अगला देखिए, दक्कन का पठार कहाँ स्थित है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार करोगे दोस्तों? दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत में। अगला क्वेश्चन देखिए, यूमी सौरी का पठार कहाँ स्थित है? तो आंसर में आप लोग किसे याद रखोगे? अमेरिका को। यूमी सौरू सौरी का पठार कहाँ स्थित है? राइट आंसर क्या आ जाएगा? अमेरिका में। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस रखिए ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। मैं मिलता हूं अगला करंट अफेयर या फिर जीके में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for.